Hello guys, good morning, welcome back to my new blog. तो चलिए करते हैं एक और नए ब्लॉग की शुरुआत। और सुबह के पाँच बज रहे हैं तो मैं उठ ली थी, और क्योंकि ना शाम ने बस किचन किचन का काम करा था, बाहर बाकी है ना कि तो जावा है ना तब इतना कुछ बिखर जाया है बहुत ज़्यादा, तो आपने भी दिखाऊं सारा। और ना बाहर इतना शांत माहौल हो रहा है, सब सोन लाग रही हैं, पानी की आवाज़ आती होगी, आती होगी कि ना आपने मना था वह पानी भर गया है, बिना ही मोटर के भर जाया कर, एक आधी बे चलानी पड़ा कर बस, ना तो पानी आया ही रहा है। तो चलिए बाहर का मौसम दिखाऊं आपने, इतना शांत हो रहा है बहुत घना, पेड़ पौधे और एकदम शांति, सारे पेड़ पौधे हरे भरे, और मौसम तो कति साफ है। धुंध वुंध देखो पड़ेगी कि ना पड़ेगी, तो कई दिन हो गए ना पड़ती। जो सारा घर बिखर रहा है वो आपने दिखाऊं, फिर इसने मैं संगवाऊंगी सारे ने। और बच्चा का लंच बनाना है, लंच में क्या बनेगा तो वो भी देखूँ मैं एक बार, वो भी बताती हूँ आपके साथ शेयर करती हूँ। देखो गाइस, आणकन है सोफे पर घेर दिया, तौलिया अड़े घेर दिया, हेयर ड्रायर भी अड़े पड़ा है, और ये जूते जाते सब कुछ नुआ बिखर रहा है। और ये, ये देखो गाइस, मैंने ये सूट सिलवाया था अपना नए वाला, कल मैं बोल रही थी, और ये हनी के लत्ता का प्रेस करी थी अपने चुन्नी चान्नी तो मैंने शाम नहीं कर दी थी तय वह। तो देखो ये मैरून कलर का सूट है सर्दी का, मैंने यो पहरा तो मेरा कल चुभन लग गया, यो मैंने वापस निकाल दिया, तब मैं ब्लैक वाला सूट डाल के गई थी अपना। और ये पैंट है, और दिखाऊं इसका मैं गाइस सेट भी बना के जा रही थी, देखो मतलब जा के रही थी, सेट भी बना के धर रखा था मैंने इसका। इसका ना येलो कलर का शॉल है, देखो इस पे <laughs> मैच कर रही थी मैं, इस पे मैच करके धर रखी थी मैंने ये सारी चीज़, जब मेरा चुभन लग गया तो मैंने वापस निकाल दिया यो। इसका सूट अंदर रखा है, और अंदर का कमरा भी देख लो कितना मैसी हो रहा है सारा, सब कुछ सब कुछ यूं देखो। अन्नी ने कपड़े वपड़े सारे सब कुछ न्यू फेंक रखा, अन्नी ने के मन्ने भी न्यू डाल रखा। देखो आपने दिखाऊं यो वाला सूट, और जो कर था ना न्यू निकाल कर न्यू चली गई क्योंकि बहुत लेट हो रहे थे हम। आज देखो इसका भी इतना प्यारा था गल है, इसका कलर घना प्यारा लग गया था मैंने, मैरून कलर बाजू पे भी यो डिजाइन करवा रखा है, और नीचे तो था ही यो, और पीछे की तरफ भी यो ही है, पीछे की तरफ भी यो ही है। और इसका शॉल बहुत प्यारा गोल्डन कलर का, देखो मैं इसका शॉल बहुत प्यारा, और मैंने यो सिलवाया, मखा मेरा सूट सील दे, मैंने पहन के जाना है जल्दी। तो देखो इतना प्यारा स्टोल है इसका, बहुत प्यारा। और मैंने वो कलर है ना बहुत प्यारा लग गया था। क्या है इसने मैं बाद में संगवाऊंगी, पहला मैं करूँगी किचन का काम। तो किचन भी दिखाती हूँ आपको। इतना ऐस्त वैस्त छोड़ के गए थे और सारा काम यो सब कुछ छोड़ के मैंने किचन का काम करा सबसे पहला। तो आ गए हैं किचन में, देख लो गाइस। दूध हो जा शाम ने सब तई दूध दिया, Ritika ने चाय बना के पिया दी ना तो फिर एक्टिव सी हो गए थे इस मारे। तो सारा फिनिश और बिल्कुल एकदम क्लीन है। दूध भी एक बार तो हो रहा है, अब एक बार और करूँगी। मैं ब्रेकफास्ट में सोचू हूँ कि बना दूँ पोहा, और पसंद भी है बच्चा ने मेरा ना। मैंने सामान निकाल लिया है गाइस, गाजर डालूंगी और दो आलू डालूंगी क्योंकि छोटे हैं, बड़ा होता तो एक डालती। और मेरी बेटी ने पोहे में टमाटर पसंद है तो टमाटर भी डालूंगी, तीन चार ले आई हूँ, मिर्ची दो, और ये फ्रोजन कर रखी हैं मैंने मटर छील कर न और फ्रीज फ्रीजर कर रखी हैं। तो एक बार सबसे पहला इनमें सारी चीज़ें में मटर छिल रही हैं, तो पहला मैं मटर उबलनी रख दूँ दो तीन मिनट थी, इतना गाजर और आलू कट जाएंगे। तो इनकी एक तासीर हो मैं इन्हें एक साथ रखूँगी, तो इतने ये होंगे ना, इतना मैं जल्दी जल्दी तो इन्हें छील लूँ और धो दूँ। तो मैंने सारी चीज़ इकट्ठी कर ली है एक साथ, और वो भी बस होने वाला है। और मैं इसमें इतना सा मीठा भी डाला करूँ गाइस, नींबू, मिर्च, टमाटर, राई और मटर, पोहा, मूंगफली इसमें, और गाजर आलू होने लग रहे हैं। तो मैंने गैस भी रख दी है और मैंने चाय भी रख दी है। तो मैं एक बार इसमें जल्दी तो छोक लूँ। अगर आपने ना सब्जी खानी हो ना, चिमनी ने बंद कर, तो आप सब्जी भी खा सको। देखो गाइज इतनी सारी सब्जी है इसमें। तो इसमें मैं एक बार पोहा धो कर डाल दूँ। पोहा बना दिया है गाइस, देख लो कितना मस्त लग गया ना। और खाने में भी बिना ही खाए बताऊँ बहुत टेस्टी बन रहा होगा। और मैंने बर्तन वर्तन एक आधा तो धो दिया, बस चाय दान रह गया, बाकी सारे ये पतीले भगोने जितनी भी है बहुत काम हो जाए सुबह सुबह, सब कुछ धो दिया है। तो एक बार मैं भी चाय पी लूँ, sombir ji तो मैंने दे दी है, Ritika की रह गई है वो नाल लाग रही है। तो बच्चा का कर दूँ टिफिन पैक। अनी ब्रेकफास्ट कर रहा है, कैसा लगा अनी?
मस्त बन रहा है।
मस्त बन रहा है सच्ची में, दही के साथ, क्योंकि ये चाय वाय नहीं लेता।
तो खा ले, Ritika ने छोड़ा बेटा एक बार, इसका भी टाइम हो गया स्कूल का। ठीक।
Three hours later.
Hello Honey, Honey ने खाए हैं paneer के पराठे और मैं इतना ही ना इतना खा भी लिए। क्यों रे, किसे लगे?
मस्त बने थे
बढ़िया लगे। तो उन्होंने बोला मम्मी मैं paneer के पराठे खाऊंगा, तो फिर मैंने सब्जी ना बनाई, paneer के पराठे बना दिए गाइस फिर तो। तो चलो दिखाती हूँ आपको भी। बाहर का भी संगवा दिया है गाइस, जूते जाते सारे सोफे सापे पन्नी वन्नी याड़े ते भी संगवा दिया है और अंदर का भी संगवा दिया है। ये सूट रखे मेरे, इन उठा कर रखूंगी। किचन भी सारा संगवा दिया है बिल्कुल, एक बर्तन बर्तन साफ करने रह गए हैं, इन्हें थोड़ी देर में करूंगी क्योंकि मन ने भी अपना बना लिया पराठा तो मैं भी खाऊंगी। और Ritika paneer का पराठा देखो खाओगी कि ना खाओगी, खाओगी तो ठीक है, ना तो उस ना उसने पोहा इतना प्यारा लग गया कर बहुत बहुत ज़्यादा, तो पोहा भी रखा हनी ने पोहा बहुत थोड़ा सा ही खाया था, बोला मम्मी मैं फिर खाऊंगा, पहले मेरा परांठे खाना जी करे है। और दूध एक तो गर्म हो गया है और दूसरा धर रखा है। तो चलिए गाइस लेट रहे थे हम और ना ब्लॉग देखने लग रहे हैं, अपना ये ब्लॉग चल रहा है। हनी हनी डिब्बा धरे बैठा है, इतना मतलब मेरा मन करेगा ना इतना यो डिब्बा इसके पेट में जा लेगा, फिर मैं तेरे पेट का यो खोल कर नहीं अड़ेता है और जब खाऊंगी।
मेरे लिए चाय बना दे एक बढ़िया सी ताजी ताजी दूध की,
ए? ना
देखो ना खाती मेरे ऊपर नाम टेक दी फिर।
और मीठा कम गेरिए बेटा, वैसे तो मैं मीठा कम गेरिए वैसे तो मैं चाय ना कम मैं पीऊँ पर।
<laughs> मेरा भाई के गुड़ी में मन ना करता। दर्द दिया डिब्बा ठा के
हाँ।
दिखा दर्द दरा का इसने ठाका नहीं
धर दिया देख ले।
मने अड़े दरा दिखाइयो।
किधर देख ले किधर।
जा और sombir जी जा रहे थे कितना काम था और आज उनने छुट्टी कर रखी है तो वे भी आगे लग गए।
पापा आ गया।
भी निकल आई है और sombir जी भी आगे हैं। हेलो। और Ritika क्या बनाओगी रीति?
कॉफी।
तो Ritika कौन सी? डेलगेनो। तो Ritika बनाएगी कॉफी। और ये इसमें क्या क्या गेर के लाई बेटा?
मीठा कॉफी और थोड़ा सा पानी।
तो ये भी हो ना देखो इसे रंग का गाइस, ये इसमें रंग देखियो आप, यो इस तरह मैसर तो हम बार बार करे जाओगे ना तो यो बिल्कुल फ्लफी और वाइट वाइट से कलर का हो जाएगा ना रीति।
हाँ।
तो दिखाते हैं आपको ये बनने के बाद भी। तो गाइस कॉफ़ी बन गई है और कॉफ़ी पी लो और इसमें डाल दूंगी मैं भी गरम गरम दूध।
एक में भी मत खा लियो।
अच्छा हनी की मैंने हनी है को ना, तो हनी की मैं बाद में डालूंगी।
हम्म।
और ना इतनी
मेरी मैं भी गिर दिया।
तना भी ना पीना था।
मैंने पहले छानना था।
चल मैंने इस तो ये भी कर दिया है। और है ना देखो इतनी मस्त बन रही है ना, बहुत मस्त बनाया है यार। और बहुत और वो ना लेकर इसका मसाला।
मसाला।
<laughs> मतलब वो कोको पाउडर उरले में शीशे वाले मरिया गरम करेगी पहला इसने, फिर छानेगी फिर डाल लगी। हैं? ओ सॉरी <laughs> ठंडा करेगी, गरम नहीं गाइस। और देखो कितना वाइट वाइट हो गया है यो, बिल्कुल ब्लैक ब्लैक था ना कॉफी, तो बहुत मस्त लग गया कर। मेरी तो फेवरेट कॉफ़ी है यार। तो वो ले आई है कॉफ़ी पाउडर, इसमें डाल देगी। और इस तक कर दिया मैंने यो सारा का एक बार हनी का छोड़ दिया है, हनी बाद में ले लेगा आन के। और गाइस हनी के मत गिरा है इसमें, गिर जाने पापा के में बस। तो गाइस कॉफ़ी पी लो। और Ritika देखो मेरी बिटिया कर रही है मेरे कपड़े का प्रेस है मना। और मैं करूँगी बर्तन साफ। देखो सिंक तभी बाहर निकल कर आ रहे हैं, इतने सारे बर्तन हो रहे हैं। तो चलो मैं एक बार बर्तन साफ कर लूँ। बर्तन और रसोई कर दी है क्लीन बिल्कुल। और Ritika ने कर दी है इतने सारे कपड़े का प्रेस भी।
मम्मी प्रेस मारने लगी, मैंने मम्मी के लत्ता कर दी थी और मम्मी करे है पापा के लत्ता गए।
तो गाइस कोशिश कर रही हूँ एक घंटे वाली तो मैं तो होगो ना कि एक बाजू पे एक घंटा, पर ना वे अंदर लौट रहे हूँ ना बेरा को ना मेरे लत्ता प्रेस होने लग रही है। मैंने सोची करके ना धर दूँ जल्दी तय है रीति।
हम्म।
तो आज sombir जी छुट्टी कर रहे हैं तो इस मारे फुल rest। और क्या देखने लग रही थी
मेरा ने के वो महाभारत। <laughs>
आज अपनी महाभारत कंप्लीट करने लाग रहे हैं।
वह महाभारत कभी पसंद नहीं, रामायण में तो थोड़े सही भी थी वह।
सही है। और बकवास देखने तो बढ़िया धार्मिक चीज देखो। <laughs> और इसके बाद क्या शुरू करोगे? वाह कृष्ण लीला।
वह तो मैं बीच में ली।
इसमें ना आई बात दूसरी चला रखी थी तुमने। फिर तेरे पापा ने पहला मन्ना मेरी महाभारत देखने दो। तो मैं इनके ये कपड़े धोए थे गाइस थोड़े से, तो सोचे इनका प्रेस कर दूँ। रसोई का काम मैंने सारा कर दिया। ये सब्जी क्या बना रही थी?
मन्ने ना बेरा।
क्यों भाई क्या खाना है?
जी तो करे paneer खाने का, पर बनाना पड़ेगा।
ना मैं बना दूंगी कसम तक, तू बता एक बार।
paneer ki sabji।
paneer की खा कल ना खा खाई।
तो गाइस या बाहर का कम खाया है, कम के इसने तो कल कती खाया ही कौन यार, तो इसलिए
वो मैंने इतना स्ट्रॉन्ग लहसुन घेर रखा था,
तो
वह महक कदी मेरे दिमाग ती चढ़ गई लहसुन की।
चलते मेरी बेटी ने मैं paneer ki sabji बना कर खिला, ठीक है। ये दो बुरसट, एक बुरसट और रहेगी, एक पर सा रह रहा है, तो इनका प्रेस कर लूँ। टाइम क्या होया हर
सवा छह।
है रीति। फिर मैंने इस सुबह इसका फेवरेट ब्रेकफास्ट दिया। क्या खाया था रीति ब्रेकफास्ट में आज?
पोहा,
तो चलो, और है ना इसने लंच भी पोहे का ही करेगा। इस, इसने मैं पीछे थोड़ा सा एक्स्ट्रा बना दिया, मम्मी मैं वो ही खाऊंगी। तो ये भी इसने खानी है paneer ki sabji आज शाम में, हल्का ही खा रही है सुबह भी दोनों टाइम। तो मैं इसकी बनाऊंगी पनीर, कौन से वाला, मटर पनीर, शाही पनीर, कढ़ाई पनीर, मसाला पनीर,
शाही पनीर।
और इसने पनीर में है ना सिर्फ और सिर्फ शाही पनीर पसंद है। चलिए मैं एक बार इन दो बुरस्टा का प्रेस कर दूँ sombir ji क्या है, और फिर करूँगी तैयारी सब्जी की। है
हम्म।
ठीक। मेरे कपड़ा को होगी है प्रेस, इन हैंगर में लगा कर रखूंगी। पहला एक बार टमाटर रख दूं, सब्जी थी, बाकी सब ऑल गुड, सारा सब कुछ। और Ritika भीतर बैठी है, नु कहा है मम्मी सामान तैयार करके दे दे, सब्जी मैं छोक दूंगी। और मैं आ गई हूँ किचन में। तो यो मैंने मंगवाया था गुड़ और शक्कर, और यो मेरी चाची है एक, वो कैलेंडर दिया करे, राजधानी का है शायद, तो वो कैलेंडर दिया है। और है ना मैंने गुड़ शक्कर ना लेना आता गाइज, मैंने खारे खूरे पन का ना बेरा पट्टा करे, तो मैं अपनी मम्मी तय मंगवाया करूँ हर बार। इसमें शक्कर है, इसमें गुड़ है। और मैंने देखो सब्जी निकाल रखी है सारी, आप तो बताई थी कि शाही पनीर बनाऊंगी। और आज हो रहे हैं काजू ख़त्म, तो मैंने गेरी है मूंगफली। तो गाइज <laughs> मैंने उसमें है ना किसी की गल ऐसा हुआ है कि जाडा में भी गर्मी लागत है, मैं प्रेस करूँ थी ना तो मेरा इतनी गर्मी लागन लगी वे है ना, वह जर्सी मेरा चुभन लाग जा है, तो मैंने वह निकाल दी है। और देखो हाफ बाजू का ही है, हाफ का ही है, तो मैंने यो डाल लिया है, ज़्यादा लगेगा तो मैं शॉल वगैरह ले लूँगी। और है ना टमाटर भी काट दिए हैं और इसमें मूंगफली डाल दी है मैंने, इस समय मैंने मिर्च डाल दी है। और ये सब्जी लगाऊंगी, थोड़ी सी रह रही है, पर दो दिन तक चल जाएगी, संडे ना आए जाया करे, दो तीन दिन की सब्जी है ही वह। और मैंने यहाँ टोकरी टाकरी भी पहला ही साफ कर दी है। तो टमाटर टमाटर ये रह रहे हैं, बहुत हैं बताए। तो चलो मैं एक बार इसने रख दी ओवन में। और मैंने यो अपना वो जो बर्तन खरीदे थे ना कांच के, वो निकाल लिया। इसमें आपने देखते होंगे मूंगफली घेर दी है और टेस्ट में है ना कुछ भी मतलब फ़र्क नहीं आओगा गाइस, बिल्कुल भी। काजू का मतलब ना है काजू इस मारे तो हम मूंगफली तो भी बना सके हैं। तो कुछ भी हो लेडीज़ ने सोचा करें कि एडजस्ट क्यों करो है, कोई चीज़ कैसे बनाए, बनानी तो सब ना है, यो तो सब ना पता है भाई कि इतने दिन तक रहा है घर में तब ना सारी चीज़ बनानी आओ, पर नु है कि थोड़ा सा किसी का कुछ मतलब बताने का वो चेंज हो जा है। तो सोचो कि भाई काजू को ना तो उस तरह बना तो मूंगफली तो भी आप बना सको हो और वैसे भी बना सको हो आप तो, पर इस तरह ना थोड़ा टेस्ट है ना मतलब रिच सा हो जा, हर नंबर की लग गया कति हलवाई स्टाइल हो जाए इस तरह। तो चलिए मैं एक बार सामान और समेट दूँ और गोभी ना काट कर रखूँगी, पहला आटा छान कर ना लगा दूँ और सब्जी नु कह Ritika मम्मी मैं छोक दूँगी। तो चलिए paneer वनीर काट लूँ एक बार। तो गाइस देखो ये भी हो गए हर, मैं इसमें डालूंगी या सिगरेट <laughs> रेसिपी एक, मतलब ये सिगरेट डालूंगी इसमें चीज़, क्योंकि ना इस तरह ना हम लाल मिर्च ना खाते ना, इसका कलर भी बहुत बढ़िया होगा और यो हेल्दी तो हुआ है। यो है चकुंदर, ये भी मैंने इसके साथ था मतलब उबाल दिया था, रखा मिल गया तो बाद में डाला था। और है ना देखो मेरी माँ है ना गुड़ की पेड़ी कती एक एक छाट छाट लिया करे गाइस, जितनी बढ़िया पतली पतली कती। Ritika नु का मम्मी देख के खाने जी करे है, तो इन तोड़ तोड़ के रखवाऊंगी। और यह मैंने इसमें डाल दी है और गोभी मैंने काट कर रख दी है, क्योंकि अन्नी नु कहा था मम्मी उसी गोभी की सब्जी बना दी है, तो मैं भी ना काट कर धो कर रख दूंगी, इनका पानी नहीं चढ़ जाएगा, सुबह बनाऊंगी। और यो मैं भैंस का डालाऊंगी। तो एक बार मैं इन्हें पीस और दूँ, फिर Ritika सब्जी छोकेगी। गाइस Ritika सब्जी के साथ चावल खाओगी, तो मैंने ये भी रख दिए हैं इसमें, ओवन में इतना हो जाएंगे। मैं इतना आटा लगा लूँ एक बार। गोभी दो, दर, धो दी है गाइस, इन्हें चढ़ जाएगी इतना। और ये इसमें टमाटर करे थे तो मैंने पानी डाल दिया, ये इसमें डाल लिया, ठीक है बेटा। और ये मैंने टमाटर वे चकुंदर पीस दिए थे, तो Ritika रानी छोका है सब्जी। और ये paneer रख दिया तो यानी बोली मैं आप काट लूँगी, और आटा भी लगा कर रख दिया है और चावल भी होने लग रहे हैं, तो ये भी हो जाएंगे सह सह, बस रोटी रोटी बनानी रह जाएंगी। और Ritika तो रोटी खाओ को अन्नी भी ना खाओ, शायद चावल खा कर राजी रहे हैं ये। तो चलो एक बार मैं तो इतना है ना, एक बार मैं इन गाय उसका भैंस का डाला या पड़ोस में भैंस मैंने आपसे पहले भी बताई थी। तो चलिए ले ली बाप। तो sombir ji का ना थोड़ा सा जुकाम का वो हो रहा है, तो इन तो एक बार बाप की मशीन दिखाई थी तो बाप ले है। तो मैं एक बार यो भैंस को घेरा हूँ यार, मैं न्यू देखूं थी कि अन्नी न्यू क्या कहा था, मैं अड़ा सेकन लाग रहा हूँ, तब ये के करन लाग रहे हैं। हेलो, देखो ये सारे बैठे हैं। इमा फूक तो मार लो, फूक तो मार ले, मैं दीदे फूट गए।
है? तू हमारे तो और भी बत्ती हो है।
अपनी रजाइया में बढ़ जाओ ना जाके।
आवे।
हनी चलो अपनी रजाइया में बढ़ जाओ जाके।
हाँ। पलट के चला जाए।
आ जा बेटा।
नमस्ते।
नमस्ते बेटा।
आवे है यो।
ठीक है। तो गाइस sombir जी बाप लेखन है हर बैठते कौन है, तो बोले मेरे ती दे दे, ला मैं तोड़ के धरूंगा। गाइस मैंने भी ले लिया अपना खाना और सब्जी बहुत टेस्टी बन रही है क्योंकि सबका दिया ही थी, सब खान लाग रहे हैं, तो मैं, मैं रह रही थी। और बर्तन वर्तन मैंने रिता दिए हैं पर धोए धाए ना है बा, मेरा दही जमान का और बस दूध दाध देने का काम रह जाएगा। तो चलिए गाइस मैं भी खा लेती हूँ खाना, और आपने भी खाना हो तो आप भी खा लो। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Bye, good night.